So hey guys and welcome back to another new blog. So आज के इस ब्लॉग में गाइस हम लोग जाने वाले हैं seven wonders of the world देखने के लिए एंड वो कहाँ है और कौन सी जगह है वो आप लोग को मैं आज इस ब्लॉग में दिखाने वाला हूँ। आप लोगों ने टाइटल और थंबनेल तो देख ही लिया होगा। सो अभी हम लोग वहीं जा रहे हैं एंड आज का मौसम भी काफ़ी अच्छा हो रहा है। आप देख सकते हो आसमान कितना अच्छा लग रहा है गाइस एंड काफ़ी मस्त वेदर है आज का। तो चलिए गाइस बिना देरी करे हम लोग ब्लॉग की ओर चलते हैं। तो चलिए इस ब्लॉग को शुरू करते हैं। Let's begin. So finally हम लोग पहुंच चुके हैं waste to wonder park पे एंड ये रहा वहाँ का एंट्री गेट एंड यहाँ पे कुछ आप लोग देख सकते हो टिकट्स वगैरह का जानकारी। सो, अभी हम लोग अंदर आ चुके हैं एंड यहाँ I guess construction का कुछ काम चल रहा है एंड यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं अंदर एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कितने मस्त यहाँ पे पेड़ वेड़ लगाए गए हैं एंड काफ़ी अच्छा लग रहा है एंड काफ़ी अच्छे नेचुरल हवा भी चल रही है यहाँ पर एंड वहाँ पर एक फाउंटेन भी है। एंड यहाँ पे एक चीज़ मैंने नोटिस की, because of the trees guys यहाँ पे थोड़ी कम गर्मी लग रही है हमें। और यहाँ पे हमें पहला वंडर देखने को मिल रहा है जो कि है गीज़ा का पिरामिड। एंड काफ़ी छोटू सा लग रहा है, मैं आप लोग को नज़दीक से दिखाता हूँ। एंड गाइज ये उससे बना है, आप वो होता है ना मेटल पाइप जो कहते हैं हम लोग रेक्टेंगुलर शेप के, उसी से बनाया गया है। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, ये देखिए गाइज उसी से बनाया गया है, अच्छा बनाया गया है काफ़ी। एंड यहाँ पे कुछ इन्फो वगैरह है जो आप लोग पढ़ सकते हो पॉज करके। एंड यहाँ पे देखिए मटेरियल यूज्ड पाइप्स, मैंने जो बोला था मेटल पाइप्स वगैरह। एंड ये कुछ ऐसा व्यू है। अरे यहाँ बच्चे कहाँ से आ गए? और भी वाह, इनके पेरेंट्स कहाँ है यार? अब बस एक ही चीज़ याद आता है मुझे।
वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है।
तो यहाँ हम लोग नेक्स्ट देखने के लिए आए हैं leaning tower of Pisa and वो कुछ ऐसा बनाया गया है, मैं आप लोग को दिखाता हूँ। ये देखिए गाइस ऐसा कुछ बनाया गया है एंड मेरे को फ़ोटो क्लिक कराना है, बट यहाँ पे आप लोग भीड़ देख सकते हो। सो मैं वेट कर रहा हूँ कि वहाँ पे जगह खाली हो एंड मैं जाकर फ़ोटो क्लिक कर पाऊँ। सो let's see, ओ यहाँ पे खाली हो गया है, तो चलिए मैं फ़ोटो क्लिक करा के आता हूँ और आपको मिलता हूँ। सो हम लोगों ने फ़ोटो क्लिक कर लिया है, अब हम लोग चलते हैं new I mean next wonder देखने के लिए। हाँ चलिए चलते हैं। तो नेक्स्ट हम लोग देखने के लिए आए हैं, आप लोगों ने गेस कर ही लिया होगा, एफिल टावर। एंड मैं आप लोग को एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो आप कितने सारे ट्रीज़ वगैरह है, काफ़ी ग्रीनरी है यहाँ पे, जो कि मुझे को काफ़ी अच्छी लगी।
एंड ये रहा हमारा एफिल टावर। चलिए अब मैं आप लोग को इन्फो वगैरह दिखा देता हूँ, ये आप लोग देख सकते हो, देख लीजिएगा पॉज करके जो देखना हो। चलिए अब मैं आगे की ओर चलता हूँ। सो अभी हम लोग अंदर की ओर जा रहे हैं, बाकी सब में तो हम नहीं जा सकते थे, पर नहीं पता वो बच्चे कैसे गए, खैर छोड़ो। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो ऊपर की ओर। एंड ये देखकर मुझे कोई मूवी का सीन याद आ गया एंड काफ़ी अच्छा लग रहा है, आप लोग देखो तो मस्त लग रहा है मेरे को यहाँ से देखने में। एंड कभी हम लोग भी जाएंगे असली वाले में भी गाइस, आप लोग सपोर्ट कीजिए उसके लिए। चलिए ऐसा कुछ है गाइस, तो अभी मैं आप लोग को दूर से दिखाता हूँ। सो, अभी हम लोग नेक्स्ट वंडर देखने के लिए जा रहे हैं एंड यहाँ पर एक डॉगी है एंड काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये गली जैसा जो है मस्त लग रहा है, पेड़ ही पेड़ चारों तरफ। It's looking very nice, bushes वगैरह कितने अच्छे से लोगों ने मेंटेन किया लिटरली। तो चलिए अभी आगे की ओर चलते हैं। एंड एक मिनट, यहाँ पे मुझे कुछ दिखा, ये यहाँ पे किसी का बैग रखा हुआ है, ये यहाँ पे देखिएगा इस किसी का बैग रखा हुआ है, I guess किसी कोई भूल गया है यहाँ पे। सो, यहाँ पे एक सीन हुआ गाइस, जो मैंने आप लोगों को बैग दिखाया था वो एक दीदी का था एंड वो सामने से एकदम दौड़ती हुई आई एक मूवी के सीन की तरह एंड उनको उनको अपना बैग मिल गया,
<laughs> Yeah, boy.
वो फिर चली गई। मैं रिकॉर्ड तो नहीं कर पाया बट उनको अपना बैग मिल चुका है। एंड यहाँ पे नेक्स्ट वंडर है कोलोजियम। यहाँ पे आप लोग पॉज करके पढ़ सकते हो अगर पढ़ना हो तो। सो, अभी मैं आप लोग को दिखा देता हूँ किस तरह यहाँ पे बनाया गया है। पहले ये देख लीजिए पॉज करके, आप लोग को देखना हो तो। एंड ये रहा हमारा कोलोजियम, ठीक ठाक लग रहा है। तो चलिए अभी गाइस, पर मेरे को एक चीज़ समझ नहीं आया गाइस, यहाँ पे सारे वंडर्स ये थोड़ा ब्लैकिश टाइप का मेटल टाइप का क्यों है? ओ हाँ ऑफ कोर्स, क्योंकि ये मेटल के बने हैं। सो ये था हमारा कोलोजियम। तो अभी चलते हैं हम लोग नेक्स्ट वंडर देखने के लिए। तो चलिए गाइस आगे की ओर चलते हैं, लेट्स गो। तो लेट्स सी अगला वंडर कौन सा है। तो हम लोग जा रहे हैं आगे की ओर एंड देखते हैं कौन सा वंडर अब देखने को मिलता है हमें। So let's go. सो हमारा नेक्स्ट वंडर है ताजमहल। एंड यार ये भी ब्लैकिश मेटल टाइप का, एटलीस्ट इसको तो वाइट कर देते। एंड मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जब मैं पिछले बार आया था दिल्ली तो मैं आगरा भी गया था एंड रियल ताजमहल मैंने देखा है। एंड ये कुछ ऐसा वो लोगों ने बना के रखा है, देख सकते हो। चलिए यहाँ पे फ़ोटो क्लिक करा लेते हैं। और यहाँ पे कुछ ऐसा मिनिएचर वर्जन बनाया गया है एंड कॉपी करने का ट्राई किया गया है। सो ये था हमारा ताजमहल। अब हम लोग चलते हैं आगे एंड देखते हैं अब कौन सा वंडर देखने को मिलता है हमें।
और, और एक चीज़ हमें पता चली है गाइस, आप लोग अगर हाँ, इवनिंग के टाइम आओगे, इवनिंग के टाइम काफ़ी अच्छा लगता है ये जगह। तो हम लोग, हम लोग ने गलती कर दिया दिन को आकर, हम लोग को इवनिंग में ही आना चाहिए था, बट अभी हम लोग जल्दी जल्दी देख कर निकलेंगे। एंड आप लोग को मैं सजेस्ट करूँगा आप लोग इवनिंग में आओ और देख कर जाओ। एंड यहाँ मैं आप लोगों को कुछ पिक्स दिखा देता हूँ जो कि है इवनिंग में हमारे वंडर्स कैसे लगते हैं। एंड देखिए काफ़ी अच्छे लगते हैं दिखने में इवनिंग में। सो आप लोग इवनिंग के टाइम ज़रूर विजिट करना। हमारा नेक्स्ट वंडर है रियो रिडीमर। सो अभी मैं आप लोग को दिखाता हूँ, यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हो पॉज करके, एंड ऐसा कुछ बनाया गया है। तो अभी मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। सो ये रहा, मैं यहाँ पे फ़ोटो क्लिक करवा लेता हूँ एंड उसके बाद आप लोगों को मिलता हूँ। यहाँ पे फ्री स्पेस होने से मैं क्लिक कराऊँगा। सो अब ये रहा हमारा नेक्स्ट वंडर जो कि है स्टैचू ऑफ लिबर्टी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड ये वाला काफ़ी छोटा सा बनाया गया है, आप लोग को दिखा देता हूँ। ये रहा हमारा स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो कि कुछ ऐसा है। एंड यहाँ पे मैं आपको अच्छे तरह से दिखा देता हूँ। अरे फिर से एक बच्चा, एक मिनट गाइस, एंड मेरे को ये वही बच्चा लग रहा है, ये भी फिर से अंदर चला गया है। इसके पेरेंट्स है कहाँ यार? एंड ये कुछ ऐसा है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। बच्चों को ही पकड़ लो यार, क्या बदमाशी कर रहा है वो वहाँ पे। ओ मिल गया उसकी मम्मी उसको, मज़ा आ गया गाइस। सो अब हम जा रहे हैं आगे की ओर एंड देखते हैं अभी हम लोग को और क्या क्या देखने को मिलता है। यहाँ पानी पीने का जगह है एंड यहाँ पे मौसम भी काफ़ी अच्छा हो रहा है। चलिए आगे चलते हैं। और वहाँ पे लाइट्स देखने को मिल रहे हैं जो कि इवनिंग के टाइम जलाए जाते हैं, ऑन किए जाते हैं। एंड मैं इसलिए आप लोगों को बोल रहा था इवनिंग टाइम में आप लोग विजिट कीजिएगा, काफ़ी अच्छा लगता होगा। सो, अभी यहाँ पे हम लोग को कुछ देखने को मिल रहा है, वाटरफॉल जैसा कुछ है। लेट let's see क्या है गाइस। एंड यहाँ पे हमें एक आर्टिफिशियल वाटरफॉल देखने को मिल रहा है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। एंड वहाँ पे एक बंदर है लटका हुआ, रियल बंदर नहीं, वो प्लास्टिक वाला बंदर है, वो एक बल्ब पकड़ा हुआ है। एंड यहाँ पर एक छोटा सा कैंटीन आप लोग को देखने को मिल जाएगा, ढाबा जो भी है यहाँ पे, आप लोग आके खाना भी खा सकते हो यहाँ पर। तो अभी हम लोग घर की ओर निकलेंगे। And guys very sorry, blog बहुत ज़्यादा डिले हो गया है। एंड अभी और भी ब्लॉग्स आएंगे जल्दी ही, मैं ट्राई करूँगा लाने का जल्द से जल्द आप लोग के लिए नए ब्लॉग्स। सो आप लोग प्लीज़ सपोर्ट दिखाइए गाइस। एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए।
ब्लॉग अच्छा लगा हो तो इस ब्लॉग को लाइक कर दीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो गाइज़ मैं आप लोग को मिलूंगा किसी अगले न्यू वीडियो में। Till then be fabulous and keep watching Indian fabulous boy. जय हिंद।